छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित इलाकों में हाल ही में हुए जिला पंचायत और सरपंच के चुनाव के दौरान एक बहुत अहम बात देखने को मिली है। नक्सलियों ने एक समांतर सरकार चलाने की कोशिश की है और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे जो अपने प्रत्याशी खड़ा किए थे, पैरेलल तरीके से वो खड़ा किए थे और निर्विरोध जो है उनको जिताने की कोशिश की है। इस पूरे मसले को छत्तीसगढ़ के गृह मंत्री ram sevak paikra किस तरीके से लेते हैं और इस अगर नक्सली इस तरीके से समांतर सरकार चलाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसके लिए वो किस तरीके से उसको निपटेंगे और क्या अपना अभियान चलाएंगे और पुलिस की मुख्य भूमिका क्या होगी, इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ गृह मंत्री हैं छत्तीसगढ़ के ram sevak paikra जी। हम उनसे पूछेंगे, जो आंकड़े आए हैं चुनाव आयोग की तरफ से, जिला पंचायत का, सरपंच का और जो पंच के जो चुनाव हुए हैं उसमें ज़्यादातर जो है निर्विरोध चुने गए हैं और ये ऐसे इलाके हैं जो बहुत घोर नक्सल प्रभावित इलाके हैं और सूत्रों की माने तो नक्सली अपने आदमियों को खड़ा करके और उनको निर्विरोध जिताए हैं, तो उसको किस तरीके से सरकार लेती है?
देखिए, छत्तीसगढ़ में जो पंचायती राज के त्रिस्तरीय चुनाव हुए हैं, अधिकांशतः अपनी अपनी गांव के लोग हैं, स्थानीय चुनाव हैं, इसमें सभी लोग मिलकर के अपने प्रतिभावान जो लोग अच्छे हैं ऐसे लोगों को निर्विरोध भी बनाए गए हैं। कहीं पर सरपंच, कहीं पर बीडीसी, कहीं पर जिला पंचायत क्षेत्र हो सकता है, लेकिन मैं मान सकता हूं कि तो हर वर्ष, हर पाँच वर्ष में पंचायत के चुनाव होते ही हैं और स्थानीय लेवल पर ही तय होते हैं और इसमें नक्सलियों का हाथ है नहीं है, इस विषय पर मैं ये मान सकता हूं कि स्थानीय जो लोग हैं, हमारे कार्यकर्ता हैं या जनता है, वो अपनों से बीच में ही चुनाव करते हैं। तो इसमें अपन को किसी का लेवल लगा नहीं है कि ये कौन नक्सली है कौन क्या है, लेकिन मैं ये मान सकता हूं कि निर्वाचन आयोग के माध्यम से जो चुनाव हुए हैं हमारे पूरे छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में अधिकांश जगह निर्विरोध हुए हैं। कोई नक्सल प्रभावित क्षेत्र ही नहीं कि bastar में हुए हैं, हमारे सरगुजा से भी हैं, बिलासपुर संभाग से भी हैं, इधर रायपुर संभाग से भी हैं। इसलिए
नारायणपुर में संतावन निर्विरोध चुने गए हैं। नारायणपुर बहुत ज़्यादा घोर नक्सल प्रभावित एरिया कहलाता है। जगदलपुर के जो दरभा घाटी वाला क्षेत्र है वहाँ पे एक दर्जन से ज़्यादा जगहों पे जो है निर्विरोध चुने गए हैं, तो ये इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
नहीं नहीं, मैंने कहा कि स्थानीय चुनाव है और इसमें हम किसी को नहीं कह सकते कि कौन नक्सल ही है कौन नहीं है। इसलिए मैं मान सकता हूं कि वहाँ की जनता ने छत्तीसगढ़ के जो हमारा सीमा है, जो हमारा bastar संभाग है, निश्चित है प्रभावित क्षेत्र के कारण लोग भय से भी कई तरह के भयभीत होते हैं। इसलिए जनता ने निर्णय लिया होगा कि चुनाव से कई तरह के खून खराबे भी होते हैं, लड़ाई झगड़ा भी हो जाते हैं। इस कारण भी मुझे लगता है कि क्षेत्र की जनता ने स्थानीय लेवल पर सब सर्वसम्मति से निर्विरोध पंचायत चुनाव कराने का निर्णय लिया होगा।
bastar के एक जेल में नक्सली बंद है और जेल में बंद रहते हुए वो चुनाव जीत लिए है।
देखिए, बहुत सारे लोग चुनाव जीत के आ जाते हैं, उसके समर्थक चुनाव जिताता है, जेल में बंद है लेकिन उसके कार्यकर्ता और सहयोगी होते हैं, तो इसमें बैठ कर के भी चुनाव बहुत से लोग चुनाव जीत जाते हैं।
जी, नक्सल चुनौती को किस तरीके से लेंगे? जैसा आ रही है सरकार, पैरेलल सरकार चलाने की कोशिश कर रहे हैं नक्सली, क्योंकि पहले सरकार उनको पहले से बोलती थी कि आप लोग मेन स्ट्रीम में आके और लोकतंत्र में शामिल होके और इस तरीके से, तो क्या इस चीज़ को लोकतंत्र में शामिल होना माना जा सकता है?
देखिए, मैंने कहा naxal अब उनके पाँव खड़े जा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं घबराहट है, कहीं ना कहीं वो जो इस तरह का कहीं आमने सामने की लड़ाई लड़ रहे हैं। अब अब चुनौतियां हैं हमारे छत्तीसगढ़ के सामने, लेकिन माननीय डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व में, माननीय मोदी जी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में इस समय पूरे देश और प्रदेश में शासन है और पूर्ण उम्मीद है कि इस बार हम छत्तीसगढ़ से जो समस्या आ रही है उसका समूल नष्ट करने का पूरा मैंने सहयोग मिल रहा है और उसका पूरा पूरा अभी जो नीतियाँ भी बन रही है उसमें लाभ छत्तीसगढ़ की जनता को मिलेगा।
सूत्रों के हिसाब से एक खबर आई थी, में ये बताया जाता है कि नक्सली अपने प्रत्याशियों को इसलिए जिताते हैं ताकि जो सरकार की तरफ से जो पैसा आता है पंचायत और, और जिला पंचायत के विकास के लिए जो भी पैसा आता है उन पैसों पे उनका हक हो और वो अपने हिसाब से उसको काम करवा सकें। तो क्या ये स्थिति उत्पन्न होगी नक्सल इलाकों में, और अगर होगी तो पुलिस उसके लिए क्या करेगी?
देखिए, पुलिस अपना काम करेगी, लेकिन पंचायती राज के माध्यम से जो शासन के में बजट मिलते हैं विकास कार्य के लिए मिलते हैं, चाहे रोड बनाना हो, पुलिया बनाना हो, रोजगार मूलक काम करना हो, तो ये तो विकास कार्य से संबंधित मामला है। इसलिए मैं मान सकता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो भी योजना चालू करो गांव तक पहुँचे, गरीबों तक पहुँचे, और इसीलिए खाद्यान्न योजना जैसे पीडीएस चल रहा है, सबने सराहा है कि गरीबों को एक रुपया किलो चावल मिल रहा है, चना मिल रहा है, तो इससे आम जनता को लाभ मिल रहा है और पंचायत के माध्यम से संचालित भी किए जाते हैं। तो आज जो भी समस्या है उस क्षेत्र में, उसके लिए तो माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय मोदी जी ने पूरी योजनाबद्ध तरीके से हम लोग कर रहे हैं, लेकिन वहाँ की जनता को भी अब जगा रहे हैं कि राष्ट्र की मुख्यधारा से अच्छे से अच्छे काम में सब सामने सहयोग करें शासन को।
नक्सली इसका फायदा ना उठाए, नक्सली पैसे, सरकारी पैसे को न हड़पें, इसके लिए कोई मॉनिटरिंग की व्यवस्था सरकार की ओर से?
नहीं, निश्चित ही इसके लिए मॉनिटरिंग होती है और ब्लॉक लेवल है, जनपद है, हमारा जिला लेवल है, इसमें समीक्षा होती है कि किन किन मद से हम गांव के विकास में पैसे दिए जाते हैं और उसका मूल्यांकन भी होते हैं जो विकास कार्य होते हैं, तो इसकी तो निगरानी रखी जाती है।
तो ये साफ तौर से गृह मंत्री जी ये कह रहे हैं कि निगरानी रखी जाती है। नक्सली अगर समांतर सरकार चलाने की कोशिश कर भी रहे हैं, अगर वो अपने प्रत्याशी को जिता रहे हैं, तो इतना आसान नहीं होगा कि सरकारी पैसे का वो दुरुपयोग कर सके या फिर उनको हड़प सके या फिर अपने हिसाब से उस इलाके में जो है वो सरकार चला सके या फिर कब्जा कर सके। कैमरामैन राजकुमार प्रसाद के साथ रायपुर से एक्सप्रेस रिपोर्टर sudeep tripathi. बस।